आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ Hello everyone, तो हमारे पास Question है जिसमा में कहे Which of the following equations has x equals to 3 as a solution? तो हमारे पास Question में कहे हमारे पास 4 equations दियो है तो हमें बताने की x equals to 3 किस equation का solution है तो अगर हम first equation को solve करें first option को तो हमारे पास दिया है x plus 2 equals to 6 तो हमें इसमें x equals to 3 पूट करके देखने की satisfy करते हैं या नहीं तो x के जगा अगर हम 3 put करते है तो हमारे पास आएगा 3 plus 2 तो हमारे पास equals to 6 दे रहा है बट 3 plus 2 हमारे पास 5 होगा जो कि हमारे पास not equal है 6 के तो it means हमारे पास first option जो है वो wrong हो जाएगा ठीक है फिर हम second option को check करेगे जो कि हमारे पास x minus 3 equals to 0 तो इसमें x equals to 3 put करके देखेए तो हमारे पास आएगा x जगा 3 minus 3 equals to 0 तो 3 minus 3 हमारे पास होते है 0 तो 0 is equals to 0 तो x equals to 3 second option में satisfy कर रहा है इसमिन second option हमारे पास correct option है फिर हम third option check करके देखते है तो हमारे पास third option है 2x plus 1 equals to 0 तो x equals to 3 अगर हम put करते है तो हमारे पास आएगा 2 into में x से जागा 3 plus 1 तो 2 3 जा 6 plus 1 7 तो 7 हमारे पास not equals to 0 है तो हमारे पास third option भी जो होजेगा वो wrong होजेगा ठीक है फिर अब हमारे पास है fourth option जो कि हमारे पास x plus 4 equals to 0 तो अगर हम fourth option चेक करें x plus 4 equals to 0 तो x से जाएंगा 3 पूट करेंगे तो 3 plus 4 हमारे पास आएगा 7 जो कि हमारे पास 0 को equal नहीं है तो हमारे पास यह option भी satisfy नहीं कर रहा तो हमारे पास जो answer होजेगा वोजेगा second option जोंकि second option में हमारे पास 0 equals to 0 आ रहा है तो हमारे पास option 2 correct होजेगा x minus 3 equals to 0 क्लासिक से 12 से लेके NEED IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजे अपने डाउट्स 8444 पर